टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में अभीर की कस्टडी मिलते ही अक्षरा असुरक्षित होती जा रही है। इस वजह से वे अभिमन्यु पर अपना गुस्सा जाहिर करती नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से प्रेमी प्रेमिका दो हिस्सों में बंटे नजर आ रहे हैं। जहां कुछ लोग अक्षरा की मदद कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोग अभिमन्यु की मदद करते नजर आ रहे हैं। हालांकि आने वाले एपिसोड में अक्षरा अपनी गलती पर पछतावा करती नजर आने वाली हैं। सीरियल के आने वाले एपिसोड के प्रोमो में अक्षरा अभिमन्यु से हाथ जोड़कर कहती हैं कि अभीर को हमसे दूर मत ले जाना, जबकि अभि पूछता है कि क्या मैं कोर्ट गया था। इस पर दोनों के बीच बहस होती है। वहीं अक्षरा कहती हैं कि मैंने सच में तुम्हारी दुनिया देखी है, इसलिए मुझे अपने बेटे के लिए डर लग रहा है। और आने वाले एपिसोड में अक्षरा को अपने बेटे अभीर को अभिमन्यु के पास भेजने का पछतावा होगा। अब तक आपने देखा होगा कि अक्षरा अभीर के दूर जाने से निराश नजर आ रही है। वहीं अभीर को मां अक्षरा और अभिनव पर भी गुस्सा आ रहा है, जिसकी वजह से वे उनसे दूर नजर आ रहे हैं। अभिमन्यु के करीब जाते हुए अभिमन्यु को भी अक्षरा की हालत देखकर दया आ रही है, जबकि अभिमन्यु की मां मंजरी अक्षरा के बिड़ला हाउस आने और अभीर को लेकर चिंतित दिखाई दे रही है। इस पर फैंस का कहना है कि अक्षरा एक बेटे को उसके असली पिता से दूर कैसे रख सकती हैं।